शिवं शिवम्। जटाटवीगलज्जलप्रवाहपावितस्थले गलेऽवलम्ब्य लम्बिताम्बुजङ्गतुङ्गमालिकां डमड्डमड्।
ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। ये spiritual प्रोडक्ट्स आपको Shivaago डॉट कॉम पे ऑथेंटिक और जेन्युइन मिलेंगे। नमस्कार, आप सबका हमारे चैनल Shrimad Home Remedies पर स्वागत है। और हम आपको बताएंगे कि अक्षय तृतीया जो कि इस साल, साल 2020 में 26 अप्रैल को है, तो 26 अप्रैल को माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के बहुत सारे उपाय किए जाते हैं। तो आप कौन-कौन सी ऐसी चीजें खरीद सकते हैं जो मां लक्ष्मी को बेहद प्रिय हैं, उन चीजों को आप खरीद सकते हैं। अक्षय तृतीया पर ग्रहों का विशेष संयोग बन जाता है। अक्षय तृतीया पर किए गए कार्य अक्षय फलदायी होते हैं और इस दिन स्वर्ण खरीदने और दान करने की परंपरा पहले से ही है। इससे अक्षय संपन्नता आती है और आपकी जो संपन्नता है वो अक्षय हो जाती है। तो घर में स्वर्ण और धन के भंडार जो हैं वो भरे रहते हैं। पर अब हर आदमी स्वर्ण नहीं खरीद सकता, हर आदमी स्वर्ण नहीं खरीद सकता, तो फिर क्या करें? देखिए, इस दिन आप माता लक्ष्मी की विशेष पूजा कर सकते हैं। उनकी पूजा करने से भी इंसान को सौभाग्य की प्राप्ति होती है। कुछ अन्य चीजें हैं जो खरीदना उतना ही शुभ होता है जितना कि सोना। आप इस दिन मोती शंख खरीद कर आप मोती शंख की स्थापना अपने घर में कर सकते हैं। मोती शंख को उसी तरह से पूजा करें जिस तरह से माँ लक्ष्मी की करते हैं। उसके बाद आप लाल कपड़े में बांधकर चावल भरकर आप अपनी तिजोरी में रख दीजिए। आप इस दिन दक्षिणावर्ती शंख खरीद सकते हैं। दक्षिणावर्ती शंख की उसी तरह से पूजा करें जिस तरह से माता लक्ष्मी की और माता विष्णु की पूजा की जाती है। इस दिन सोने या चांदी की वस्तुएं खरीदने के अलावा <clears throat> चांदी के माता लक्ष्मी की चरण पादुका ले आइए अकॉर्डिंग टू योर सिचुएशन, और इसकी पूजा आप नियमित रूप से करें। ये आपको असीम धन वैभव देने का अचूक उपाय है। आप इस दिन स्फटिक का श्रीयंत्र खरीद सकते हैं, आप पारद का श्रीयंत्र खरीद सकते हैं, उसकी स्थापना कर सकते हैं। Shivaago डॉट कॉम पे सब सारी चीजें आपको मिल जाएगी। अक्षय तृतीया के दिन आप स्फटिक का कछुआ खरीद सकते हैं। धन संबंधी हर समस्या इससे खत्म हो जाएगी।
अक्षय तृतीया पर पारद की देवी लक्ष्मी आप घर पे लेके आ सकते हैं, उनकी रोज आप पूजा करें। इससे आपके घर में धन की कमी नहीं होगी। अक्षय तृतीया के दिन आप एकाक्षी नारियल मां लक्ष्मी को अर्पित कीजिए। एकाक्षी नारियल मां लक्ष्मी का ही स्वरूप माना जाता है। अगर आप केवल नारियल खरीद लें तो भी आपको उतना ही फल मिलेगा जितना सोना खरीदने से। आप इस दिन गोमती चक्र खरीद सकते हैं। गोमती चक्र को आप पूजा करके धूप बत्ती अगरबत्ती दिखाकर माँ लक्ष्मी को अर्पित कीजिए। 9 या 11 का आंकड़ा रख लीजिएगा, लाल कपड़े में बांध कर आप तिजोरी में रख दीजिए, आप दरवाजे पे टांग सकते हैं। कौड़ियाँ भी आप खरीद सकते हैं, पर पीली कौड़ियाँ खरीदिएगा। तो माँ लक्ष्मी को ये सब प्रिय चीज़ें हैं। अक्षय तृतीया पर अगर आप सोना चांदी जैसे महंगे धातु नहीं खरीद पाए तो इन चीज़ों को खरीदिए जो मैंने आपको बताया। और ये जो चीज़ें हैं अक्षय तृतीया पर जब आप खरीदते हैं तो ये आपको आर्थिक तंगी से हमेशा बचा कर रखेगा निश्चित तौर पे। तो अक्षय तृतीया पर अपने सामर्थ्य अनुसार आप कोई भी एक चीज़ खरीद दीजिए। ज़रूरी नहीं है कि महंगी ही चीज़ खरीदेंगे तभी माँ लक्ष्मी प्रसन्न होगी, ये तो आप दिमाग में डालिए मत। ये लक्ष्मी जी की सब प्रिय चीज़ें हैं। इस दिन दान का भी महत्व होता है। आप चाहें तो केवल दान भी कर कर माँ को प्रसन्न कर सकते हैं। तो धन्यवाद, आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।